मोड़ मुड़ते ही मलिक साहब के कुत्ते की गुर्राहट सुनाई दी और मेरी पैंट गीली हो गई। मेरे हाथ पाँव कांपने लगे। वही हुआ ना जिसका डर था। सारी गली सुनसान पड़ी थी, लेकिन कुत्ता नजर नहीं आ रहा था। ऐसा लगता था जैसे वो किसी रेढ़ी या दरख्त की आड़ में मेरा इंतज़ार कर रहा है। मैंने जेब में हाथ डालकर पत्थर की मौजूदगी को कंफर्म किया और एहतियातन एक पत्थर दाएं हाथ में मजबूती से पकड़ लिया। अचानक मुझे याद आया कि सियाने कहते हैं, अगर कुत्ता पीछे पड़ जाए तो आगे से भागना नहीं चाहिए, बल्कि खामोश खड़े रहना चाहिए। इस तरह से कुत्ता हमला नहीं करता। लेकिन मुसीबत तो ये थी कि ये असूल मुझे तो पता था, पता नहीं कुत्ते को भी इसका इल्म था या नहीं, और मैं ऐसा कोई रिस्क लेने के मूड में नहीं था। कुत्ते की गुर्राहटें बदस्तूर बुलंद हो रही थीं और ऐसा लगता था कि वो अब किसी भी वक्त हमला कर देगा। और फिर अचानक उसके भौंकने की ज़बरदस्त आवाज़ आई और मेरे हाथ से पत्थर गिर गया। मेरी चीख अभी हलक में ही थी कि मुझ पर इंकशाफ हुआ कि कुत्ता सिर्फ भौंक सकता है, काट नहीं सकता, क्योंकि वो घर के अंदर है और दरवाज़ा बंद है। खुशी से मेरी पैंट फ़ौरन सूख गई और मैं उस कुत्ते कमीने की गुर्राहटों की परवाह किए बगैर खरामा खरामा चलता अपने घर के दरवाजे पर पहुंच गया। दरवाज़ा खुला हुआ था और अंदर से अम्मा की रोने की आवाज़ें आ रही थीं। या अल्लाह खैर, मेरे मुंह से निकला। घर के अंदर दाखिल होते ही मेरी नज़र अम्मा पर पड़ी, जो अब्बा के सीने पर हाथ मारती हुई कह रही थी, मुझे नहीं पता, मुझे मेरा कमाला ला कर दो। ला दूंगा, बस ज़रा मौसम ठीक हो जाए। अब्बा ने इत्मीनान से छल्ली खाते हुए कहा। अब्बा का जवाब सुनकर अम्मा के बैन में गुस्सा भी शामिल हो गया। अरे मैं कहती हूँ कुछ पता करो बेटे का, कहाँ ले गई वो लड़की उसे, तू कहाँ मर गया था उस वक्त। इससे पहले कि अम्मा मजीद कुछ कहती, मैं सामने आ गया। मुझे देखकर अम्मा गंग रह गईं और अब्बा इतने ज़ोर से उछले कि छल्ली उनके हाथ से उड़कर खुरे में जा गिरी। कमाले तू? अब्बा मुझे देखकर हकलाए। मेरा पुत्र। अम्मा ने जल्दी से मुझे सीने से लगा लिया। अबे ये सूट किसका उतार लाया है? अब्बा को सूट की फिक्र पड़ गई। अब्बा ये मेरा है, मैंने फख्र से कहा। जिंदगी में पहली बार अब्बा को मेरी बात पूरी सुनाई दी। वो बेयकीनी के आलम में आगे बढ़कर सूट चेक करने लगे। अबे ये तेरा कैसे हो गया? इसके तो बटन भी तेरे से महंगे हैं। कान ही खाए जाओगे या बेटे से पूछोगे भी कि वो कहाँ था? अम्मा ने गुस्से से कहा और अब्बा दुबक गए।
अम्मा मैं ठीक था और बड़ी मज़ेदार जगह पर था। मज़ेदार जगह? ए बेटे, क्या तुझे जामेश्वरी वाले ले गए थे? अरे नहीं अम्मा, सारी बात सुनोगी तो हैरान रह जाओगी। अब हमारा वक्त फिरने के दिन आ गए हैं। क्या कहा? खेत फिरने के दिन? अब्बा चौंके। लाहौल वाला कुव्वत। अब्बा एक तो आप भी। मैंने मुंह बनाया। तू बोलता जा पुत्र, इस मनहूस की परवाह ना कर। इसके बारे में तो नासिर काज़मी ने कह दिया था कि अजीब मनहूस अजनबी था, मुझे तो हैरान कर गया वो। मैं घर के दरवाज़ा बंद करके जूते उतार कर चारपाई पर बैठ गया और अम्मा अब्बा को सारी कहानी अलिफ से लेकर ये तक सुना दी। वो दोनों दम बखुद बैठे सारा वाकया सुन रहे थे। दौरान किस्सा जहाँ जहाँ भी पाँच लाख का जिक्र आता, अब्बा एक चक्कर खाकर रह जाते। अलबत्ता अम्मा पता नहीं क्यों बुरे बुरे मुंह बनाती रहीं। जैसे ही मेरा बयान ख़त्म हुआ, सबसे पहले अब्बा बोले, हलाला के लिए तुम्हें चारा बनने की कोई ज़रूरत नहीं, ये कड़वा घूंट मैं पीने को तैयार हूँ। अम्मा दांत पीस कर बोली, लड़की ने हलाला करना है, हरामा नहीं, चुप करके बैठे रहो। लेकिन अब्बा ने कुछ कहने की कोशिश की, लेकिन फिर अम्मा की तरफ देखते ही नजरें झुका ली। कमाले, तुम उस लड़की को साफ इनकार कर दो, इतनी बड़ी जायदाद में से हमें सिर्फ पाँच लाख क्यों दे रही है? उससे साफ साफ कह दो कि अगर वो इस तरह तुमसे शादी करके तलाक लेना चाहती है तो ये सौदा कम अज़ कम बीस लाख में होगा। अम्मा ने फैसला कुन लहजे में कहा, बीस लाख? मेरे हाथों के तोते और अब्बा के कानों के कौवे उड़ गए। हाँ बीस लाख, हम कोई मामूली लोग हैं? अम्मा ने गर्दन अकड़ाई और मेरी नज़र बेइख्तियार सहन में पड़ी दो टूटी चारपाइयों और उधड़े हुए तकियों पर जा पड़ी। वाकई हम लोग मामूली नहीं बल्कि बहुत मामूली थे। इसके बावजूद मैंने अम्मा को समझाने की कोशिश की कि बीस लाख बहुत बड़ी रकम है, कहीं लड़की इनकार ही ना कर दे। लेकिन अम्मा की एक ही रट थी कि ये काम करना है तो बीस लाख ही मांगो। अम्मा अब्बा से गुफ्तगू के दौरान मुझे वक्त का ख्याल ही ना रहा। अचानक मेरी नज़र घड़ी पर पड़ी और मेरे होश उड़ गए। चार बजने में सिर्फ पंद्रह मिनट बाकी थे। मैंने तेज़ी से चारपाई छोड़ी और उल्टे सीधे बूट पहनकर तस्मे बंद किए बगैर बाहर की तरफ भागा। अम्मा अब्बा को मैं पहले ही बता चुका था कि मुझे दो घंटे तक लाजमी वापस पहुंचना है, वरना उस घर के हालात कभी नहीं बदलेंगे। तस्मे ना बंद होने की वजह से मैंने पौने तीन दफ़ा गली में गिरते गिरते बचा और यूं ही गिरते पड़ते वैगन में सवार हो गया। रास्ते में भी यही सोचता रहा कि क्या फहमी मेरी ये शर्त मान लेगी।
क्या वो अम्मा के बनाए हुए जाल में फंस जाएगी? मैं ज़िंदगी में पहली बार फ्रॉड कर रहा था, इसीलिए नहीं कि इससे पहले मैंने फ्रॉड ना करने की कसम खा रखी थी, बल्कि इसलिए कि मुझे मौका ही पहली बार मिल रहा था और मैं इस सुनहरी मौके से हाथ नहीं धोना चाहता था। अम्मा की तो शदीद ख्वाहिश थी कि मैं उन्हें लड़की से डायरेक्ट मिलवाऊं और वो खुद उसे हलाला की अहमियत से आगाह करें और खौफजदा करें कि अगर इस काम में ताखीर हो गई तो मज़ीद मजहबी उलझनें जन्म ले सकती हैं। लेकिन मैं इस हक में नहीं था। मुझे फहमी के मजाज का कुछ कुछ अंदाज़ा हो चुका था और इसी बिना पर मुझे यकीन था कि वो अम्मा की इस बात का उल्टा ही असर लेगी और ऐन मुमकिन है कि मुझे उन्हीं फटे पुराने कपड़ों के साथ धक्के देकर बाहर निकाल दे। वैगन स्टॉप पर रुकी तो मैं भागता हुआ फहमी के घर की तरफ लपका। जिस वक्त मैं जिस वक्त मैं गे, गेट के करीब पहुंचा दस बजकर पाँच मिनट हुए थे। मेरी सांस फूली हुई थी और टिंड पसीने से चमक रही थी। फहमी टेरेस पर खड़ी थी। मुझे आते देखकर उसके होंठों पर मुस्कुराहट नमूदार हो गई। पठान चौकीदार भी मुझे देखते ही खिल उठा। मैंने अंदर जाते ही फहमी से पंद्रह रुपए लिए और लाकर चौकीदार के हाथ पर रख दिए। खोचा, ये क्या है? खान साहब, ये वो पैसे हैं जो मैं दो घंटे पहले आपसे उधार ले गया था। खान के चेहरे पर प्यार उमड़ आया। उसने पंद्रह रुपए वापस मेरी जेब में डाले और मेरे गाल पर चुटकी लेते हुए बोला, खोचा, कैसी दिल दुखाने वाली बातें करती है, ये पैसे तुम एडवांस रख लो। एडवांस क्या मतलब? मैंने तुम्हें वॉशिंग मशीन भेजी है। खान की आंखों में खुमार उतर आया। उसने एक भरपूर अंगड़ाई ली और मुच्छों को ताव देते हुए बोला, ओ खोचा, तुम तो नाराज होती हैं, ऐसा ना करो, तुम तो हमारी रूह है। मैं तुम्हारी रूह नहीं बदरूह हूँ। मुझे गुस्सा आ गया। खान बेचारगी से मुझे देखने लगा। मैंने उस पर हजार लानत भेजी और वापस कमरे में आ गया। फहमी खामोशी से एक कुर्सी पर बैठी थी। असूली तौर पर तो मुझे बात शुरू करनी चाहिए थी, लेकिन मेरा हलक खुश्क हो रहा था। मैंने फहमी की तरफ देखा, वो भी शायद मेरी कैफियत समझ गई थी। उसने खुद उठने की बजाय फ्रिज की तरफ इशारा किया। मैंने नहायत सादतमंदी से उठकर फ्रिज का दरवाज़ा खोल दिया। अंदर बेशुमार पेप्सियाँ मुझे खुश आमदीद कह रही थीं। मैंने डरते डरते एक पेप्सी निकाली और खोलकर एक घूंट भरा। उफ खुदाया, अब्बा ठीक ही कहते हैं। मैंने पहली मर्तबा खालिस पेप्सी का घूंट भरा था और मुझे यूं लग रहा था जैसे मैं अभी बेहोश होकर गिर जाऊंगा। हमारे मोहल्ले में तो डेढ़ रुपए वाली नीले रंग की गोली वाली पेप्सी मिलती थी। मैंने बड़ी मुश्किल से खुद को संभाला। फहमी नहायत संजीदगी से मेरी तरफ देख रही थी। बोलो, तैयार हो? उसने सपाट लहजे में कहा। मैंने सारी हिम्मत जमा की और नहायत हौसले से कहा, नहीं। मेरा जवाब सुनते ही उसकी आंखों में हैरत तैरने लगी। गालबन उसे मुझसे इस किस्म के जवाब की तवक्को नहीं थी। ताहम अब की बार उसने तैश में आने की बजाय सिर्फ मुझे घूरने पर इक्तफ़ा किया।
कुछ देर कमरे में खामोशी छाई रही, फिर उसकी नपी तुली आवाज़ आई, खुलकर बोलो, क्या चाहते हो? मैंने माथे पर आया हुआ पसीना साफ किया और बड़ी मुश्किल से कहा, बीस लाख। वो बेचैनी से कुर्सी पर पहलू बदलने लगी। साफ लग रहा था कि उसका जी चाह रहा है मुझे खड़े खड़े कत्ल कर दे, लेकिन बस नहीं चल रहा। वो कुर्सी से उठकर कमरे में टहलना शुरू हो गई। उसके अंग अंग से खूबसूरती और नशा छलक रहा था। जैसे ही वो एक मुकम्मल चक्कर करके वापस मुड़ती, उसके बाल एक झटके से आगे को आते, जिन्हें वो हाथ से पीछे कर देती। मैं ज़िंदगी में कभी लंदन या पेरिस नहीं गया था, लेकिन मुझे पूरा यकीन था कि ये नज़ारा वहाँ के नज़ारों से कहीं ज़्यादा आगे का था। मैं महवियत के आलम में उसे देखने लगा। वो परेशानी के आलम में मज़ीद खूबसूरत लग रही थी। यही वो लम्हा था जब मैंने अम्मा अब्बा के मशवरे को यकसर नज़रअंदाज करते हुए अपने तईं एक फ़ैसला किया। फहमी मुसलसल चक्कर लगा रही थी, उसके हाथों की मुट्ठियाँ भिजी हुई थीं। मैं थोड़ा सा खंखारा और कहा, मैं बीस लाख छोड़ भी सकता हूँ। वो एकदम रुक गई। मेरे जुमले ने उस पर खासा असर किया। वो कुछ देर बेयकीनी से मुझे देखती रही, फिर कुछ कहने की बजाय सवालिया अंदाज से मेरी तरफ देखा। मैं समझ गया कि लोहा गर्म है। फहमी, बीस लाख तुमसे अच्छे नहीं है, लेकिन अगर तुम वाकई मुझसे शादी कर लो तो मैं तुमसे कोई पैसा नहीं लूँगा। मेरी बात सुनकर वो शर्म से सुर्ख हो गई। बाद में पता चला कि जिसे मैं शर्म से सुर्ख होना समझ रहा था, वो असल में गुस्से से सुर्ख होना था। मेरी बात सुनते ही कमरे में तूफान आ गया। उसने सबसे पहला हमला ये किया कि अपनी एड़ी वाली जूती निकाल कर मेरी टिंड का निशाना लिया। उस डैश का निशाना इतना पक्का था कि जूती सीधी मेरी टिंड की नाफ में लगी। एक लम्हे के लिए तो मुझे यूं लगा जैसे किसी ने मुझ पर गरम गरम रूह अफ़ज़ा फेंक दिया है। मेरे हलक से चीख भी ना निकल सकी और मैं कालीन पर ही गिर गया। मेरे गिरते ही उसने मुझ पर मुक्कों की बरसात कर दी। उसका हाथ रीमा जैसा और मुक्का शफकत चीमा जैसा था। मुझे लग रहा था कि आज मेरा यहाँ से बच कर जाना बहुत मुश्किल होगा। वो जितनी मेहनत से मेरी ठुकाई कर रही थी, उसे देख कर यूं लगता था जैसे वाकई मैं उसका खावंद हूँ। हर दफ़ा जैसे ही उसके मुक्के से बचने के लिए अपना मुंह नीचे करता, वो मेरी मुतासरा टिंड पर एक हित्थड़ और जमा देती और मेरी आंखों के आगे तारे नाचने लगते। मुझे पहली दफ़ा एहसास हुआ कि टिंड कराने का क्या नुकसान होता है। अगर मेरे सर पर घने बाल होते तो मेरे सर की हिफाजत हो सकती थी। मैंने तहैया कर लिया कि अगर जिंदा रह गया तो सर पर आरिफ लोहार जितने बाल रखूंगा।
फहमी गुस्से से पागल हो रही थी। इतने में एक झटके से दरवाज़ा खुला और सेठ खूबसूरत अंदर दाखिल हुआ। अंदर की सिचुएशन देखकर उसकी आंखें उबल पड़ी। ये ये क्या हो रहा है? फहमी एकदम घबरा गई। फिर अचानक ही उसने एक जोरदार कहकहा लगाया और मेरी गुद्दी पर एक मुक्का मारकर उठ खड़ी हुई। सेठ खूबसूरत कुछ ना समझने के अंदाज में मेरी तरफ देखने लगा। मैं कालीन पर लेटा हाय हाय कर रहा था। देखा डैडी, आज मैं जीत गई। फहमी खिलखिला कर बोली, क्या मतलब? सेठ चौंका, मतलब ये मेरे मतलब ये मेरे प्यारे डैडी कि शाहरुख को भी मेरी तरह बॉक्सिंग का बहुत शौक है, लेकिन हम दोनों किसी और से मुकाबला करने की बजाय अक्सर आपस में ही मैच रख लेते हैं। पहले हर दफ़ा शाहरुख जीतते थे, आज मैं जीत गई हूँ। आहा जी शाहरुख, अब तुम्हें आइसक्रीम खिलानी पड़ेगी। मैं ज़ोर से कहा, खुदा के लिए पहले मुझे एक घूंट पानी तो पिला दो। ओहो, लगता है मुक्का ज़ोर से लग गया। सॉरी शाहरुख, बॉक्सिंग में तो ऐसा होता ही है ना। मैं अभी पानी लाती हूँ। वो कमीनी बड़ी खूबसूरती से सारी मारकुटाई को प्यार का रंग दे रही थी और मेरा दिल चाह रहा था कि उसके खूबसूरत चेहरे पर कीलें ठोक दूं। सेठ खूबसूरत दरवाजे ही में खड़ा कहकहे लगाने लगा। गालिबन उसे भी फहमी के ड्रामे पर यकीन आ गया था। हाँ हाँ हाँ, वेरी बैड वेरी बैड, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, लगता है तुम दोनों का वाकई आपस में बहुत प्यार है। इसी बात पर एक शेर अर्ज किया है कि लड़ाई में नुकसान है, लड़ाई में नुकसान है, सफाई निस्फ ईमान है। जख्मी होने के बावजूद मैंने दिल की गहराइयों से सेठ के लिए दोज़खुल बकी की दुआ की और तकलीफ से कराहता हुआ उठ बैठा। फहमी इतनी देर में मेरे लिए पानी ले आई थी। उसने मुझे सहारा देकर बिठाया और फिर पानी का ग्लास मेरे लबों से लगा दिया। मैं एक तरह से उसके पहलू में था और दुआ कर रहा था कि मुझ पे गुजरे ना कयामत शब तन्हाई की। उसके गोरे चिट्टे हाथ ग्लास और मुझे संभाले हुए थे। मैंने अपने जख्म भरते हुए महसूस किए, कितना नर्म था उसका हाथ। मुझे यूं लगा जैसे मैं गूंधे हुए आटे से टेक लगाए बैठा हूँ। खबीस की औलाद, जल्दी पानी पी। उसने गुर्रा कर मेरे कान में सरगोशी की और मैं कांप गया। जल्दी जल्दी दो घूंट दो तीन घूंट भरे और ग्लास से होंठ हटा लिए। फहमी ने मुझे संभाला और बेड की तरफ लाने लगी। अच्छा भाई, मैं तो सोने जा रहा हूँ, गुड मॉर्निंग, शब खैर। सेठ ने एक जमाई ली और वापस मुड़ गया। उसके जाते ही फहमी ने एक झटके से अपना हाथ वापस खींच लिया। वो तो अल्लाह का शुक्र है कि मैं बेड के करीब पहुंच चुका था, वरना मैंने कमर के बल कालीन पे गिरना था।
उसके हाथ हटाते ही मैंने लाशऊरी तौर पर हवा में हाथ मारा और बेड पर जा गिरा। फहमी ने तेज़ी से दरवाज़ा लॉक किया और वापस पलटी। मैं तुम्हें खा जाऊंगी। मैं हराम हूँ, मैं हलाल कर लूंगी। हलाल बात में करना, पहले हलाला तो कर लो। तुम तुम गाली ब्लैकमेलर, मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूंगी। मैं अभी पुलिस को फ़ोन करती हूँ। वो तेज़ी से फ़ोन की तरफ लपकी। मैं समझा शायद मुझे डराना चाहती है, लेकिन उस बदबख्त ने तेज़ी से नंबर मिलाया और फुनकारी, हेलो इंस्पेक्टर साहब, मैं फहमी बात कर रही हूँ। फौरी तौर पर मेरे घर पुलिस लेकर आए। उस लड़के ने मुझ पर मुजरिमाना हमले की कोशिश की है, लेकिन मैंने उसे काबू कर लिया है। हाँ हाँ, फौरी पहुँचे, ओके। उसने रिसीवर रखते ही तेज़ी से पर्स खोलकर उसमें से एक छोटा सा रिवॉल्वर निकाल कर मुझ पर तान लिया। मेरे छक्के छूट गए। मुझे पाँच लाख जाते हुए और हथकड़ियाँ आती हुई महसूस होने लगी। थानेदार तो वैसे ही मुझ पर खार रखे हुए बैठा होगा। अब की बार उसका बस चला तो वो मेरी सिंधी बिरयानी बना के रख देगा। मेरी सारी अकड़ पल भर में निकल गई। मैंने अम्मा अब्बा पर चौंतीस सलवातें भेजी जिन्होंने मुझे ये प्लान समझा कर भेजा था। आने वाले वक्त के बारे में सोच सोच कर मेरी रूह हलकान हुए जा रही थी। थाने की मार अगर एक दफ़ा भी मुझे पड़ गई तो मैंने भीख मांगने के काबिल भी नहीं रहना था। यह हौलनाक ख्याल आते ही मेरे अंदर के शेर ने चूहे का रूप धार लिया। खुदा के लिए मेरी बात तो सुनो। मैं घिघियाया, हरगिज़ नहीं गंजे दोज़खी, अब मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुनूंगी। अब जो भी कहना है थानेदार से ही कहना। मैं तुम जैसे गलीस को एक मिनट भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। चलो जल्दी से ये सूट उतारो। अच्छा जी, मैंने फ़ौरन हुक्म की तामील की। मैं मैंने फ़ौरन हुक्म की तामील में पेंट की ज़िप की तरफ हाथ बढ़ाया। या नहीं, वो चिल्लाई। ओ सॉरी, मैं समझा शायद। बकवास मत करो और जाओ बाथरूम में जाकर ये सूट उतारो। लेकिन मेरे पुराने कपड़े? मैंने आहिस्ता से पूछा। वो अब तुम्हें नहीं मिल सकते, उसने बेनियाजी से कहा। तो मैं क्या नवाए वक्त बांध कर बाहर जाऊंगा? मैंने बेबसी से कहा, ये मेरा मसला नहीं है। वो इंतहाई बेरुखी से बोली, सोच लो, बाद में शोर न डाल देना। मुझे गुस्सा आ गया। क्या मतलब? उसके चेहरे पर एक रंग आकर गुजर गया। मतलब ये कि अगर मुझे पहनने के लिए कपड़े ना दिए तो फिर मुझे मजबूरन कुदरती लिबास में ही जाना पड़ेगा। वो पहले थोड़ा सा मुस्कुराई, फिर शान बेनियाजी से बोली, तुम्हें इजाज़त है, क्योंकि मैं तो दूसरे कमरे में जा रही हूँ। अभी थोड़ी देर में पुलिस आने ही वाली है। मुझे यकीन है वो तुम्हें कुदरती लिबास में देखकर बहुत खुश होंगे। मेरे हाथों पैरों से मज़ीद जान निकल गई। पुलिस कुछ ही देर में पहुंचने वाली थी। मैंने दिमाग से पूछा, मुझे क्या करना चाहिए? जवाब आया, खोते के बच्चे, फ़ौरन लड़की की बात मान ले।
मैं फहमी के कदमों में गिर गया। खुदा के लिए मुझे माफ़ कर दो, मुझे पुलिस के हवाले मत करो। मैं मैं तुम्हारी हर बात मानने के लिए तैयार हूँ, निकाह भी करूँगा और तलाक भी दूंगा, मुझे पाँच लाख ही मंजूर हैं। फहमी चालाकी से मुस्कुराई। नहीं, अब पाँच लाख नहीं, सिर्फ पाँच सौ मिलेंगे। वो पाँच सौ? इतने में तो पेट भर के गोलगप्पे भी नहीं मिलते। मेरी शक्ल रोने वाली हो गई। ये तुम्हारी लालच की सज़ा है। अगर तुम पहले मान जाते तो तुम्हें वाकई पाँच लाख मिल जाने थे। पता नहीं किस अहमक ने तुम्हें बीस लाख वाला प्लान समझा कर भेजा और तुमने समझा कि मैं उस जाल में फंस जाऊंगी। मैंने दिल ही दिल में अम्मा को कोसा। हाँ तो जल्दी बताओ, इससे पहले कि पुलिस आ जाए, क्या तुम पाँच सौ के एवज़ मुझसे शादी करने और तलाक देने के लिए तैयार हो? तो पैसे तो कुछ बढ़ाओ, अब तुम्हें चार सौ मिलेंगे। वो इत्मीनान से बोली। ये ये क्या बात हुई? तुम्हें पैसे बढ़ाने के लिए कहा है, कम करने के लिए नहीं। अब तुम्हें तीन सौ मिलेंगे। वो कुर्सी पर बैठकर मेरी हालत से लुत्फ अंदोज होने लगी। नहीं नहीं, ये जुल्म मत करो। अब तुम्हें दो सौ मिलेंगे। मैंने फ़ौरन मुंह पर हाथ रख लिया, क्योंकि वह जिस स्पीड से रकम कम करती जा रही थी उससे तो ये खदशा हो चला था कि अगर मैं बोलता रहा तो उल्टा मुझ पर उधार चढ़ जाएगा। बोलो, राजी हो? मैं बुरी तरह डर गया था, लिहाजा जल्दी से हाँ में गर्दन हिला दी। मुबादा उन दो सौ रुपयों से भी हाथ न धो बैठूं। शाबाश, अब तुम्हें बोलने की इजाज़त है, लेकिन अगर तुमने पैसों में कमी की बात शुरू की तो पैसे फिर से कम होने शुरू हो जाएंगे। उसने धमकी दी और फिर फ़ोन उठाकर नंबर डायल किया और बोली, हाँ इंस्पेक्टर, अब आपके आने की ज़रूरत नहीं, मामला सुलह सफाई से तय पा गया है। हाँ जी, शुक्रिया। उसने रिसीवर रखकर मुझे आंख मारी और फिर किसी वकील को फ़ोन करने लगी। मैं शिकस्त खुर्दा खिलाड़ी की तरह सोफे पर सर झुकाकर बैठ गया। मुझे यकीन हो गया था कि मैं दोबारा इस घर में कभी नहीं आ सकूंगा और ना ही ऐसे सोफे और ऐसे बाथरूम किस्मत मुझे दोबारा दिखाएगी। फहमी निकाह के सिलसिले में ज़्यादा ही तेज़ी दिखा रही थी। रात के ग्यारह बज रहे थे, लेकिन शायद वो सारा काम आज ही ख़त्म कर लेना चाहती थी। इसी दौरान उसने फ़ोन पर असली शाहरुख से भी राब्ता किया और उसे खुशखबरी सुनाई और हौसला दिया कि बस अनकरीब वो फिर से एक होने वाले हैं। दूसरी तरफ से शाहरुख ने गालिबन हलाला की सही तशरीह के बारे में अपने खदशात का इजहार किया, लेकिन फहमी ने उसे पूरी तरह तसल्ली दी कि हलाला बिल्कुल ऐसे होगा कि सांप भी मर जाए और लाठी भी नहीं टूटेगी। मुझे सारी समझ आ रही थी कि इस मिसाल में सांप से मुराद मुझे लिया जा रहा है। मेरा दिमाग सोचने समझने की सलाहियतों से महरूम होता जा रहा था। पुलिस का खतरा तो टल गया था, लेकिन मैं सोच सोच कर पागल हुआ जा रहा था कि घर जाकर जब मैं अम्मा को बताऊंगा कि पाँच लाख के बजाय सिर्फ मुझे दो सौ रुपये मिले हैं और उसमें से भी मैं सात रुपये वैगन का किराया दे आया हूँ, तो उसकी क्या हालत होगी।
अब्बा तो हो सकता है छः सात घंटों के लिए वफात पा जाएं। और अम्मा, अम्मा के बारे में तो मुझे यकीन था कि वो ये रूह फरसा खबर सुनते ही मेरे सर में फ्राई पैन दे मारेंगी। मैं घुटनों में सर देकर रोने लगा। मर्द होकर भी तुम्हारी आंखों से आंसू निकल रहे हैं। फहमी ने पैकेट से च्युइंगम निकालकर अपने मुंह में डाली और मुझे पुचकारा। मेरा खून खौल उठा। क्यों, क्या मर्द की आंखों में एल्फी पड़ी होती है? हाँ हाँ हाँ, उसने एक जोरदार कहकहा लगाया और उसके दांतों की चमक से मेरी आंखें खैरा होने लगी। वो खासी खुश नजर आ रही थी। जाहिरी बात है, खुश होना उसका हक था। उसका काम भी हो रहा था और पांच लाख भी बच गए थे। वकील आधे घंटे में पहुंच गया। उसकी शक्ल देखते ही मुझे एक झटका सा लगा। ये तो हमारी गली वाले मलिक साहब का बड़ा बेटा था, मलिक शराफत। वो भी मुझे देखकर चौंक उठा, लेकिन सलाम लेकर चुप हो गया। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि जिस लड़की के निकाह के लिए उसे बुलाया गया है उसका दुल्हा मैं हूँ। ताहम वो मुझे सूट में मलबूस देखकर खासा मुतज़ब्ज़ब नजर आ रहा था। आइए आइए वकील साहब, आप तो बड़ी जल्दी पहुंच गए। मौलवी साहब को लाए हैं? जी जी हाँ, मौलवी साहब नीचे हैं, इजाज़त हो तो बुलवा लूँ? शराफत ने जल्दी से पूछा। हाँ हाँ, क्यों नहीं, वो तो आज की तकरीब के मेहमान खसूसी हैं। फहमी ने शरारत भरे लहजे में कहा। शराफत फ़ौरन नीचे गया और मौलवी साहब को भी साथ ले आया। मौलवी साहब खासे वज़नी थे, लिहाजा पंद्रह सीढ़ियाँ चढ़ने में ही उनकी सांस फूल गई। कमरे में दाखिल होते ही वो धड़ाम से सोफे पर गिर गए और इशारे से मुझसे पानी मांगा। गालिबन वो मुझे नौकर समझ रहे थे। अब मैं उन्हें कैसे समझाता कि मैं यहाँ मुलाजिम नहीं, नौकर नहीं। फिर भी मैं बुरा सा मुंह बनाते हुए उठा और मौलवी साहब के लिए फ्रिज में से पानी का ग्लास भर लाया। अब शराफत के चेहरे पर भी इत्मीनान था। शायद उसे भी यकीन हो गया था कि मैं इस घर में नौकर हूँ। हाँ तो मैडम, कहाँ है आपके होने वाले शौहर? शराफत ने अपने हाथ में पकड़े बड़े से खाकी लिफाफे में से कुछ कागजात निकालते हुए कहा। आप निकाह नामा वगैरह तो ले आए हैं ना? फहमी ने एहतियातन पूछा। जी मैडम, सारे कागजात तैयार करवा के लाया हूँ। अलबत्ता मौलवी साहब से राब्ते में बड़ी मुश्किल पेश आई। आपको तो पता है कि शादियों का सीज़न है और फिर यूं आधी रात को निकाह पढ़ाना। बहरहाल मौलवी साहब ने बड़ी मेहरबानी की जो मेरे साथ चलने पर आमादा हो गए, वरना आज इन्हें तीन शादियां भुगतानी थी। शराफत ने बड़ी चर्ब ज़बानी से अपना मतमाए नज़र बयान कर दिया। फिक्र न कीजिए वकील साहब, मौलवी साहब ने अगर हमारी खातिर इतनी जहमत उठाई है तो हम भी इन्हें मायूस नहीं करेंगे। फहमी ने पर्स से हजार हजार के दस नोट निकालकर मौलवी साहब की तरफ बढ़ा दिए।
मौलवी साहब को पानी पीते पीते गोता लग गया, लेकिन वो फिर भी आगे बढ़े और झपट कर नोट उचक लिए। उनकी आंखों में बेपाया खुशी रक्स करने लगी थी। गुस्से से मेरा रंग सुर्ख हो गया। मुझसे अच्छा तो मौलवी रह गया था जो जेब गर्म करके जा रहा था। शराफत ने फौरन खंखार कर मौलवी साहब को मुतवज्जा किया, जिसका मतलब यकीनन ये था कि इस माली गनीमत में वो बराबर का हिस्सेदार है। मेरा ख्याल है निकाह शुरू करना चाहिए, फहमी ने लापरवाही से कहा और मौलवी साहब की आंखें फैल गईं। गालिबन ये उनकी ज़िंदगी का पहला मौका था कि लड़की अज खुद निकाह के लिए जोर डाल रही थी। कोई और मौका होता तो वो किसी ऐसी हरकत के जवाब में शर्म हया पर एक तवील लेक्चर दे सकते थे, लेकिन जेब में पड़े नोट उनकी ज़बान के राह में पत्थर बनकर हायल हो गए। उन्होंने एक तवील हूँ की और शराफत की तरफ देखा। शराफत ने फहमी की हाँ में हाँ मिलाई और पहले वाला सवाल फिर दोहराया कि दूल्हा कहाँ है। फहमी ने एक अदा से मेरी तरफ इशारा किया। शराफत को तो जैसे सांप सूंघ गया। वो सोच भी नहीं सकता था कि मैं इतना लंबा हाथ मार जाऊंगा। काश मैं उसे बता सकता कि मैंने सिर्फ दो सौ रुपये का हाथ मारा है। उसकी हालत दीदनी थी। उसने बमुश्किल हलक से थूक निकला और बेयकीनी के अंदाज में बोला, ये आप इससे शादी कर रही हैं? क्यों, आपको कोई ऐतराज़? फहमी के लहजे में नागवारी दर आई। नहीं, मुझे क्या एतराज़ हो सकता है? शराफत सटपटा गया। आपको मालूम है ना कि निकाह के फ़ौरन बाद तलाक होगी? फहमी ने उसे याद दिलाया। जी मैडम, मुझे याद है और मैंने मौलवी साहब को भी बता दिया था। मौलवी साहब उलझन ज़दा लहजे में बोले, लेकिन खातून, हलाला में ये ज़रूरी होता है कि औरत और मर्द। मौलवी साहब, फहमी ने बात काटी, आप इन चक्करों में मत पड़ें। मेरा ख्याल है मौलवी साहब दुरुस्त फरमा रहे हैं। मैंने दरमियान में टांग अड़ाई। तुम खामोश रहो, फहमी गरजी और मैं बगलें झांकने लगा। मेरी बेइज्जती होती देखकर शराफत के चेहरे पर एक तंजिया मुस्कुराहट खेलने लगी। गालिबन वो भी मेरी अहमियत से आगाह हो गया था। उसने मौलवी साहब को इशारा किया और उन्होंने फ़ौरन रजिस्टर निकाल लिया। पहले मेरा पूरा नाम पूछा, फिर निकाह नामे के कॉलम पुर करने लगे। साथ साथ वो मुझसे ज़रूरी चीज़ें भी पूछते जा रहे थे। मरता क्या न करता, मैं उन्हें इंतहाई बददिली से सारी मालूमात फराहम कर रहा था। फहमी इस दौरान इत्मीनान से बैठी च्युइंगम से जुगाली कर रही थी। शराफत बड़ी ही मुतजस्सिस नज़रों से निकाह नामे के पुर होने वाले मंदराजात का जायज़ा ले रहा था। शायद वो ये अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर रहा था कि कहीं मैंने अपने बारे में फहमी से कुछ झूठ तो नहीं बोला। लेकिन थोड़ी ही देर बाद उसकी निगाहों में मायूसी के आसार उभर आए, क्योंकि मेरी बयान करदा तमाम चीज़ें दुरुस्त थीं।
निकाह नामे पर दस्तखत के बाद उन्होंने निकाह के कलमे शुरू कर दिए और मुझसे तीन दफ़ा पूछा कि क्या फहमी मुझे कबूल है। मैंने एक ठंडी सांस ली और तीन दफ़ा कबूल है, कबूल है, कबूल है कह दिया। मेरी तरफ से गवाह के फ़राइज़ शराफत ने अदा किए। मौलवी साहब ने दबे लफ्ज़ों में गवाहों की तादाद पर एतराज़ करना चाहा, लेकिन शराफत के घूरने पर खामोश हो गए और फहमी की तरफ मुतवज्जा हुए। उसका निकाहनामा पुर किया और गवाहों के कॉलम पर आकर शराफत की तरफ देखा। शराफत ने इत्मीनान से निकाहनामा पकड़ा और फर्जी नाम से वहां दस्तखत कर दिए और एड्रेस भी फर्जी लिख दिया। मौलवी साहब ने खंकारते हुए गला साफ किया और फहमी से मेरी बाबत पूछा। वो बड़े मज़े से च्युंगम चबाती हुई बोली, कबूल है, कबूल है, कबूल है। मैंने आह भर कर छत की तरफ देखा, लेकिन ना तो आसमान टूटा और ना ही कोई सुर्ख आंधी आई। हालांकि सुना था कि जब किसी मासूम के अरमानों का खून होता है तो बड़े जोर की सुर्ख आंधी आती है। मौलवी साहब ने मुबारक कहा तो मुझे पता चला कि मैं फहमी का खावंद बन चुका हूँ, लेकिन मैं उसका असली खावंद थोड़ी था। मैं तो किराए का खावंद था जिसका किराया दो सौ रुपये मुकर्रर हो चुका था और बस कुछ ही देर में किराए का वक्त ख़त्म होने वाला था। मौलवी साहब ने निकाह नामे का एक कागज़ रजिस्टर से फाड़ कर फहमी को थमा दिया और एक मेरे हाथ में दे दिया और अपने बाकी कागज़ समेट कर थैले में डाल लिए। चलो भाई, अब मुझे तलाक दो। फहमी ने मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा। मैंने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई और सब उछल पड़े। फहमी का रंग यकदम उड़ गया। मौलवी साहब के हाथ पैर कांपने लगे। बाहर से सेठ खूबसूरत की आवाज़ आई, फहमी कैन आई गो? क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? ओ माय गॉड, ये डैडी इस वक्त कहाँ से आ गए? फहमी ने तेजी से कुछ सोचा और हम सबको बैठे रहने का इशारा करते हुए एक छलांग लगाकर दरवाजे के पास गई। इंतहाई आहिस्तगी से चटखनी नीचे की और फिर भागकर वापस कुर्सी पर आ बैठी। सेठ को पता भी ना चला कि मुकफ़्फ़ल दरवाज़ा अब खुल चुका है। कुर्सी पर गिरते ही उसने जल्दी से अपना सांस दुरुस्त किया और इंतहाई मध्यम आवाज़ में हम सबको सिर्फ इतना कहा कि मैं जो कहूँ मेरी हाँ में हाँ मिलानी है। और फिर ऊंची आवाज़ में बोली, आ जाए डैडी, दरवाज़ा खुला है। बेटे, मुझे अचानक शेर हुआ था, लिहाजा मैंने सोचा कि अरे ये कौन है। सेठ कमरे में दाखिल होते ही चौंक उठा। ये ये डैडी, ये शाहरुख के भाई हैं और ये शाहरुख के अब्बू हैं। फहमी ने घबरा कर कहा, अब्बू? लेकिन तुमने तो बताया था कि उसके अब्बू फौत हो चुके हैं। सेठ के लहजे में हैरानी थी। वो वो हाँ याद आया, असल में ये शाहरुख के कराची वाले अब्बू हैं। फहमी की समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि वह मामला कैसे संभाले। कराची वाले? तो क्या पहले अब्बू फैसलाबाद वाले थे? सेठ कनपटी खुजाने लगा और फहमी के होश उड़ गए।
नहीं नहीं डैडी, मेरा मतलब था कि ये शाहरुख के सुतेले वालिद हैं। इन्होंने ही शाहरुख को पाल पोस कर जवान किया है। बड़े मजहबी किस्म के इंसान हैं। ओह दैट्स बैड, बहुत खुशी हुई आपसे मिलकर। क्या करते हैं आप? सेठ ने गर्मजोशी से मौलवी साहब से हाथ मिलाया और मौलवी साहब की जान निकल गई। मैं मस्जिद में, डैडी ये मस्जिद में प्रोफेसर हैं, बड़ी धूम है इनकी, दूर दूर से लोग इनके पास आते हैं। अच्छा अच्छा, भाई आपका साहबजादा तो बहुत ज़बरदस्त साइंसदान है। मैं तो इसकी ईजादात सुनकर हैरान रह गया हूँ। मेरी खुशनसीबी है कि ये मेरा दामाद है। सेठ ने मेरी तरफ देखते हुए तारीफी अंदाज में कहा और मैंने सादतमंदी से सर झुका लिया। अब तो मैं वाकई उसका दामाद था। सेठ के अल्फाज सुनते ही शराफत बुरी तरह चौंका। वो तो शुरू से मुझे और मेरे ख़ानदान को जानता था। मेरा और साइंस का रिश्ता ऐसा ही था जैसे अमेरिका और चीचू की मलियां का। वो बहुत कुछ समझ गया था, इसीलिए धीरे धीरे सर हिलाने लगा। ताहम उसने फौरी मुदाखलत से गुरेज किया। सेठ ने उसकी तरफ देखा, तो आप हैं शाहरुख के भाई? जी हाँ, मैं शाहरुख का भाई हूँ और मेरा नाम कमाल अहमद है। शराफत ने कन अखियों से मेरी तरफ देखते हुए मेरा असली नाम दोहरा कर साबित कर दिया कि वो मेरे फ्रॉड से आगाह हो चुका है। What is your age? आप क्या काम करते हैं? सेठ ने इंग्लिश बोली और शराफत टुकर टुकर उसे देखने लगा। शायद उसे भी समझ नहीं आ रही थी कि कौन सी जबान का जवाब दे। इससे पहले कि सेठ अपने सवाल को दोहराता, फहमी फौरन मदद को लपकी और बोली, डैडी ये वकील हैं, बहुत बड़े वकील। अच्छा, सेठ ने अच्छा को लंबा किया। तो इसका मतलब है सारा खानदान ही पढ़ा लिखा है और आला अहदों पर फाइज है। मौलवी साहब ने अपने मोटे शीशों वाली ऐनक दुरुस्त करते हुए नजरें झुका ली। डैडी आप सोए नहीं अभी तक? फहमी जल्द अज जल्द सेठ से छुटकारा पाना चाहती थी। बेटे नींद ही नहीं आ रही। तुम्हें तो पता है जब मुझे किसी शेर की आमद हो रही हो तो मेरी नींद उड़ जाती है, और इस वक्त तो ऐसा शेर हुआ है कि मैं खुद हैरान रह गया हूँ। मेरा ख्याल है कि ये इस सदी का सबसे शानदार शेर है। वाह वाह सेठ साहब, इरशाद कीजिए, बल्कि हो सके तो अपना बाकी का सारा दीवान भी सुनाइए, बल्कि वो कलाम भी सुनाइए जो अभी आपने लिखा ही नहीं। मेरे अब्बू और भाई आपके कलाम के बड़े परिस्तान हैं। मैंने सेठ को मक्खन लगाया और सबका मुंह बन गया। फहमी समझ गई कि मैं उसके बाप को रोक कर ज्यादा से ज्यादा ताखीर करना चाह रहा हूँ, लेकिन वो बेबस थी और इस मौके पर सिवाय मुझे आंखें दिखाने के और कुछ नहीं कर सकती थी। शराफत घूर घूर कर मेरी तरफ देख रहा था, लेकिन मैं बड़ी बेनियाजी से सोफे पर जमकर बैठ गया। अपनी तारीफ सुनकर सेठ खूबसूरत का मुंह बत्तीस बोर रिवॉल्वर के धाने की तरह खुले का खुला रह गया।
उसके ख्वाबो ख्याल में भी ना था कि उसके कलाम की खुशबू इतनी दूर दूर तक फैल चुकी होगी। उसने मोहब्बत पाश नज़रों से मेरी तरफ देखा, फिर करीबी कुर्सी संभाल ली। शाबाश बरखुरदार, तुम वाकई मेरे दामाद कहलाने के लायक हो। लीजिए हाजरीन, पहले ताज़ा शेर सुनिए। अर्ज़ किया है कि मेरे प्यार को नज़र तेरी चाट गई है, मेरे प्यार को नज़र तेरी चाट गई है, मेरी वेलवेट दी कमीज़ अज पाट गई है। वाह वाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है। मैं उछल उछल कर दाद देने लगा। बाकी सब खामोश बैठे थे। सेठ ने खुशी से सरशार होकर अपनी कुर्सी मेरी तरफ मोड़ ली। ऐसा लगता था कि उसे कोई परवाह नहीं कि कमरे में कोई और भी उसकी शायरी सुन रहा है या नहीं। उसे तो एक ही सामे काफ़ी था जो उसे भरपूर दाद दे रहा था। अब मैं अपनी ताज़ा ताज़ा आज़ाद नज़म सुनाता हूँ। बरखुरदार, क्या तुम्हें आज़ाद नज़म पसंद है? नहीं जी, मुझे गुलाम नज़म ज़्यादा पसंद है। मैंने अपना अदबी रोब झाड़ा। क्या मतलब? सेठ मबहूत रह गया। मुझे फ़ौरन इल्हाम हुआ कि मुझसे बोंगी सरजद हो गई है। मैंने तेज़ी से अपना जुमला वापस किया और फ़ौरन कहा, मेरा मतलब है कि मुझे आज़ाद नज़म भी बहुत पसंद है। शिट, बहुत अच्छे, तो फिर मेरी सुनो। ताज़ा आज़ाद नज़म, उन्वान है उदासी का निकाह। अर्ज़ किया है, मेरी उदासी भी कंवारी है और तेरा खौफ भी छड़ा है, तो फिर क्यों ना दोनों का निकाह करें। मेरी उदासी का जहेज़ तैयार है, बस वीसीआर की कमी है। तुम अपने खौफ का सहरा तैयार करो, मैं अपनी उदासी का गरारा खरीदता हूँ। शादी वाले रोज़ एक खसूसी तकरीब होगी, बाजे बजेंगे, ढोल बजेंगे और एक शानदार महफिल मुजरा होगी, जिसमें मैं मैं भी अपने फ़न का मुजाहरा करूँगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरी उदासी का निकाह शानदार हो और खूब छुआरे बटें। आह मेरी उदासी। सेठ ने नज़्म ख़त्म होते ही एक ठंडी सांस ली और दाद तलब नज़रों से मेरी तरफ देखा। मैं तो पहले ही तैयार बैठा था, लिहाजा उछल उछल कर दाद देना शुरू कर दी। मेरी हर दाद पर सेठ खूबसूरत की आंखें चमकने लगती और सीना थोड़ा और फूल जाता। शराफत और मौलवी साहब इस सारे ड्रामे से लाताल्लुक नजर आ रहे थे। अलबत्ता फहमी मुसलसल नाखून चबा रही थी। उसकी तलाक लेट हुए जा रही थी और फिलहाल सेठ के जाने का कोई अमकान नजर नहीं आ रहा था। सेठ ने फिर एक नई गज़ल स्टार्ट कर ली थी और मैं कुछ न कुछ और मैं कुछ ना समझ में आने के बावजूद भी उसे पूरी जांफिशानी से दाद दिए जा रहा था।
रात धीरे धीरे बीत रही थी। सेठ ने कोट की जेब से अपना दीवान निकाल लिया और मज़े ले लेकर मुझे कलाम सुना रहा था। मौलवी साहब बैठे बैठे ऊँघने लगे थे, जबकि शराफत पहलू पे पहलू बदल रहा था। उसकी नज़रें बार बार फहमी की तरफ उठ रही थी। फहमी अपना सर हाथों में लिए आंखें बंद किए बैठी थी। सारा मंसूबा चौपट होता हुआ नजर आ रहा था। हर दफा जैसे ही मैं सेठ को दाद देता, वो एक बल खा कर रह जाती। मैं इस शानदार मौके को गंवाना नहीं चाहता था, लिहाजा डटा हुआ था। हालांकि खुदा गवाह है कि सेठ की शायरी सुन सुन कर मुझे हैजा होने लगा था, लेकिन मैंने दिल ही दिल में कहा, कमाले, ये हैजा नहीं बल्कि हैजा पता नहीं क्या है। बिलाखिर जब सेठ ने अपनी सैंतीसवीं गज़ल शुरू की तो शराफत के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। उसने मौलवी साहब को ठोका दिया। मौलवी साहब हड़बड़ा कर उठ बैठे। अच्छा अंकल, हम चलते हैं, काफ़ी देर हो गई है। शराफत ने खड़े होते हुए कहा। सेठ ने चौंक कर नागवारी से उसकी तरफ देखा, जो उसकी शेर ख्वानी में मुखल हुआ था। फिर बैठे बैठे बोले, वेलकम, खुदा हाफिज। फहमी भी तेजी से खड़ी हो गई। वो शराफत और मौलवी साहब को रोकना चाहती थी, लेकिन सेठ के खुदा हाफिज कहने के बाद वो उन्हें बैठने के लिए भी नहीं कह सकती थी। अच्छा भाभी, हम चलते हैं। शराफत ने लफ्ज़ भाभी पर जोर देते हुए फहमी की तरफ देखा और मौलवी को साथ लेकर सीढ़ियों वाले दरवाजे से बाहर निकल गया। फहमी जल्दी से शराफत के पीछे लपकी और दरवाजे के करीब पहुंचकर उसके कान में कोई सरगोशी की और वह सर हिलाता हुआ नीचे उतर गया। मौलवी साहब भी उसके साथ थे। फहमी बेबसी से उन्हें जाते हुए देख रही थी और मैं खुशी से झूमते हुए सेठ खूबसूरत से एक और गज़ल की फरमाइश कर रहा था। फहमी ने कीना तोज नज़रों से मेरी तरफ देखा और चुप करके सोफे पर बैठ गई। अचानक मैंने सेठ को शेर पर दाद दी और फहमी की तरफ मुंह करके कहा, फहमी जान, इतने अच्छे शेर सुन रहा हूँ, कुछ खाने के लिए ही बना लाओ। सेठ ने मेरी हाँ में हाँ मिलाई। लेकिन खानसामा तो सो चुका है। फहमी ने बड़ी मुश्किल से खुद पर काबू पाते हुए कहा, जान, इस वक्त तो तुम्हारे हाथ की कोई चीज खाने को जी चाह रहा है, जाओ ना। मैंने पूरी तरह से उसकी बेबसी का मजा लेते हुए कहा। वो बादल नाख्वास्ता उठ खड़ी हुई, ताहम उसका पूरा जिस्म मुझे गालियां देता हुआ महसूस हो रहा था। वो चल भी ऐसे रही थी जैसे मुझे कुचल रही हो। मैं दोबारा सेठ की बकवास सुनने लगा। दस पंद्रह मिनट बाद फहमी चाय के दो कप और साथ में बिस्किट लेकर आ गई। सुबहान अल्लाह, कितनी फर्माबरदार है मेरी बीवी। लाओ भाई, इस वक्त तो चाय पीने का अपना ही लुत्फ होगा। मैंने लपक कर उसके हाथों से ट्रे ले लिया।
एक मिनट, उसने मुझे घूरा। डैडी ज़्यादा चीनी नहीं पीते, ये डैडी का कप है। उसने मेरे हाथ में पकड़े कप की तरफ इशारा किया। मैंने मुस्कुराते हुए वो कप सेठ को पकड़ा दिया और दूसरा कप अपने हाथ में लेकर छोटी छोटी चुस्कियां लेने लगा। हमारे घर में चाय प्यालियों में पी जाती थी, मुझे भी वही लत पड़ी हुई थी, इसीलिए मेरे चाय पीने की आवाज़ इतनी बुलंद थी कि ऐसा लग रहा था मैं चाय पी नहीं रहा बल्कि चाट रहा हूँ। ताहम फहमी के घूरने पर मैंने फ़ौरन अपना वॉल्यूम कम कर दिया। सेठ खूबसूरत अब अपने दीवान का पचासवां सफ़ा पलट रहा था और साथ में चाय का घूंट भर रहा था। फहमी बेनियाजी से एक तरफ बैठकर ख़वातीन का कोई रिसाला पढ़ने लगी। मैंने क्लॉक की तरफ निगाह डाली। रात के दो बजने को थे। मुझे शदीद नींद महसूस हो रही थी। जमाई पे जमाई आ रही थी, लेकिन मैं बड़ी मुश्किल से खुद को कंट्रोल किए हुए था। इस वक्त सेठ को बिठाए रखना बहुत ज़रूरी था। मैंने सोचा पानी के कुछ छींटे ही मुंह पर मार लूं। ये ख्याल आते ही मैं तेज़ी से बाथरूम की तरफ लपका। सेठ ने मुझे इतनी सुबक रफ्तारी से बाथरूम की तरफ जाते देखा तो कुछ और समझा और बुरा सा मुंह बनाकर चाय पीने लगा। मैंने बाथरूम में जाते ही वॉश बेसिन में अपना मुंह देखा, कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। मैंने ठंडे पानी के दो चार छींटे आंखों पर मारे और अपना जायज़ा लिया। मुझे बेइख्तियार खुद पर प्यार आ गया। अब्बा तो ऐसे ही कहते थे कि मैं गधा हूँ, हालांकि आज मैंने अपनी अक्लमंदी से साबित कर दिया कि मैं गधा नहीं घोड़ा हूँ। अगर मैं ऐन वक्त पर सेठ खूबसूरत को शायरी पर आमादा ना कर लेता तो इस वक्त फहमी मुझसे छिन चुकी होती। मैंने दोबारा शीशे में खुद को देखा। मैं देखना चाहता था कि ताज़ा ताज़ा शादीशुदा बंदा कैसा लगता है। फिर मैंने सोचा मैं अभी शादीशुदा कहाँ हुआ हूँ, अभी तो सिर्फ निकाह शुदा हूँ। मैंने नोट किया कि निकाह के बगैर कि निकाह के बाद मेरे चेहरे पर निखार आ गया था। मैंने फिर सोचा अगर निकाह के बाद इतना निखार आ गया है तो शादी के बाद तो मेरा पहचानना जाना पहचाना जाना मुश्किल हो जाएगा। मैं दोबारा वॉश बेसिन की तरफ आया और अब की बार साबुन लगाकर अच्छी तरह से मुंह धोया और तौलिए से चेहरा खुश्क करते हुए कमरे में आ गया। कमरे में आते ही मुझे अचानक किसी कुत्ते के गुर्राने की आवाज़ आई और मेरा दिल उछल कर हलक में आ गया। ऐसा लग रहा था कुत्ता कहीं करीब ही है। मैंने जल्दी से इधर उधर देखा लेकिन कुत्ते का कहीं नामो निशान ना था। अलबत्ता गुर्राहटों की आवाज़ बदस्तूर आ रही थी। ऐसा लगता था कि कुत्ता बहुत गुस्से में है। इसी असना में मेरी नज़र अचानक सेठ खूबसूरत पर पड़ी और मैं हैरान रह गया। सेठ बड़े आराम से सोफे पर गहरी नींद सो रहा था और जिसे मैं कुत्ते की गुर्राहटें समझ रहा था वो सेठ खूबसूरत के खर्राटे थे। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि मेरी जान छूटी। फहमी ने रिसाला बंद किया और मेरे करीब आ गई।
शुक्रिया, मैंने शर्मा कर कहा। किस बात का? उसने प्यार भरे लहजे में कहा, पास आने का। फहमी ने बड़ी मोहब्बत से मेरे गाल पर चुटकी काटी और मैं पागल हो गया। कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो एकदम इतनी अच्छी कैसे बन गई। तुम बहुत शरीर हो, फहमी ने आंख मारी। मैंने फिर शर्मा कर कहा, मेहरबानी है तुम्हारी, वरना अब्बा मुझे शरीर की बजाय खंजीर कहा करते हैं। तो फिर क्या ख्याल है, शुरू करें? उसने मायनी खेज अंदाज में मेरी आंखों में झांकते हुए कहा। बिस्मिल्लाह। मैंने जल्दी से तकिए की तरफ हाथ बढ़ाया। शाबाश, तो फिर बोलो। क्या बोलूं? मैं चौंक गया। भाई वही तलाक तलाक तलाक। क्या मतलब? तुम? हाँ मैं। जल्दी चलो, जल्दी कहो। वो गुस्से में आ गई। मैंने तंजिया लहजे में कहा, तुम्हारे वकील और मौलवी साहब तो जा चुके हैं, अलबत्ता तुम्हारे डैडी यहाँ मौजूद हैं। उनकी फिक्र मत करो, फहमी ने चुटकी बजाई। मैंने उन्हें नींद की ऐसी गोली दी है कि अब ये कल दोपहर के बाद ही उठ सकेंगे। मैं उछल कर खड़ा हो गया। आ जाए वकील साहब और मौलवी साहब, उसने आवाज लगाई और वो दोनों दोबारा कमरे में दाखिल हो गए। मैं समझ गया कि पांसा पलट चुका है। मौलवी साहब और शराफत पूरे तमतराक से अंदर दाखिल हुए। मुझे ऐसे लगा जैसे मेरे जनाजे का वक्त आन पहुंचा है। दोनों इत्मीनान से अपनी अपनी नशिस्तों पर बराजमान हो गए। सेठ पूरी जिम्मेदारी से खराटे लेने में मसरूफ था। जी जनाब शाहरुख साहब, क्या हाल है? शराफत ने बड़े एहतराम से मुझे जलील किया। इससे पहले कि मैं कोई जवाब देता, फहमी ने तेजी से कहा, जल्दी भोंको, हर बंदे को अपना बाप ना समझ लिया करो। मैं तिल मिलाया। फहमी चिल्लाई, शट अप you bastard, मुझे पानी तो पी लेने दो। मैंने जल्दी से हाथ जोड़े। तुमने तलाक देनी है, दूध की नहर नहीं खोदनी। तलाक दे दो, फिर इत्मीनान से पानी पीते रहना। फहमी गरजी। मौलवी साहब, फांसी पर भी लगने से पहले बंदे की आखिरी ख्वाहिश पूछ ली जाती है। क्या तलाक के वक्त शरा में ऐसी कोई सहूलत नहीं? मैंने मौलवी साहब से रुजू किया। मौलवी साहब यकदम खंखारे, घूर कर मेरी तरफ देखा, फिर इत्मीनान से बोले, नहीं, अब तुमने तलाक के अलावा कोई लफ्ज बोले तो जान निकाल दूंगी। फहमी फैसला कुन लहजे में बोली और पर्स में हाथ डाला। मैं समझ गया कि रिवॉल्वर चेक कर रही है। मैंने आह भरी और ऐन उसी लम्हे मेरी आंखों के सामने अंधेरा आ गया। मैंने घबरा कर अपनी आंखें मली। शायद तलाक के सदमे से मेरी बिनाई मुतासिर हो गई थी। मैं चिल्लाया, मुझे मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा। आहिस्ता बोल, ब्रैकेट गाली, हमें भी कुछ नजर नहीं आ रहा। फहमी ने दांत पीसे और तब मुझ पर खुला कि किस्मत ने ऐन वक्त पर मुझ पर एक और मेहरबानी की है और लाइट बंद हो गई है। मेरा दिल चाहा कि सवा पाँच घंटे तक वापडा की बिला तौक़ुफ़ चुम्मियां लूं। जिंदगी में पहली बार वापडा पर बे इंतहा प्यार आया।
मैं अभी इमरजेंसी लाइट लाती हूँ। वकील साहब ज़रा ध्यान से बैठिएगा। फहमी ने शराफत को खबरदार किया और दूसरे कमरे की तरफ लपकी। शराफत गैर महसूसाना तौर पर दरवाजे के करीब होकर बैठ गया ताकि कोई बाहर ना जा सके। इतने में दूसरे कमरे से हल्की सी रोशनी नजर आई। गालिबन फहमी ने इमरजेंसी लाइट ढूंढ ली थी और अब उसे हमारे वाले कमरे में लेकर आ रही थी। मैंने एक सेकंड के हजारवें हिस्से में कुछ सोचा, फिर तेजी से हाथ बढ़ाकर मौलवी साहब की कुर्सी उल्टा दी। उनके हलक से एक खौफनाक चीख निकली और वो धड़ाम से कालीन पर आ गिरे। अंधेरे की वजह से मुझे नजर तो नहीं आ रहा था कि वो गिरे हुए कैसे लग रहे होंगे, ताहम मैंने चश्मे तसव्वुर में उनके टांगें ऊपर और सर नीचे मचलता हुआ देखा। मौलवी साहब की चीख सुनकर शराफत गड़बड़ा गया। क्या हुआ मौलवी साहब? वो अंधेरे में हाथ पांव मारता हुआ अंदाजे से मौलवी साहब की तरफ लपका। फहमी भी इमरजेंसी लाइट लिए करीब आ गई थी। मैंने आओ देखा ना ताओ तेजी से आवाज पैदा किए बगैर बेड के नीचे रेंग गया। फहमी ने भी मौलवी साहब की चीख सुन ली थी और तकरीबन दौड़ती हुई कमरे में दाखिल हुई और अंदर का मंजर देखते ही चकरा गई। मौलवी साहब कुर्सी समेत कालीन पर औंधे पड़े थे। शराफत मौलवी साहब को संभाल रहा था और मैं निकाह नामे समेत गायब था। फहमी के हलक से दबी दबी चीख निकल गई। मैंने पूरी तरह से अपना सांस रोक लिया था क्योंकि मुझे पता था अगर अब की बार मैं दरियाफ्त हो गया तो तलाक भी देनी पड़ेगी और छित्तर भी खाना पड़ेंगे। बेड काफ़ी बड़ा था, इसीलिए मैं खिसकता खिसकता उसके आखिरी कोने पर चला गया। वकील साहब नीचे देखिए, वो ब्रैकेट गाली भाग गया है, पकड़िए उसे। फहमी पूरी कुव्वत से चिल्लाई और शराफत समझ गया कि अब उसे मुझे मिस्टर और आप कहकर बुलाने की कोई ज़रूरत नहीं। वो मौलवी साहब की कुर्सी आधी सीधी कर चुका था। फहमी का जुमला सुनते ही उसने कुर्सी वहीं छोड़ दी और छलांग लगाकर सीढ़ियों की तरफ भागा। मौलवी साहब दोबारा उलट कर गिरे, अलबत्ता इस बार मुझे उनकी कोई आवाज़ नहीं आई। इसी दौरान एक झपाका हुआ और लाइट आ गई। फहमी जख्मी शेरनी की तरह कमरे में बल खा रही थी। उसका बस चलता तो वो मुझ पर भेड़िए छोड़ देती। बिजली आते ही उसने इमरजेंसी लाइट एक तरफ फेंकी और फर्श पर गिरा हुआ निकाह नामे का दूसरा कागज़ उठाने के लिए नीचे झुकी। मेरा दिल उछल कर हलक में आ गया। उसके बाल आगे को झुक आए थे। एक सेकंड के लिए भी वो अपनी नज़रों का जाविया 90 डिग्री पर कर लेती तो मुझे घसीट कर बेड से नीचे निकाल सकती थी, लेकिन किस्मत पूरी तरह से मेरा साथ दे रही थी।
उसने निकाह नामा उठाया और पढ़कर गुस्से से परे फेंक दिया। सेठ खूबसूरत बदस्तूर बेहोश था और अब उसके खराटों की आवाज़ गधे की आवाज़ में तब्दील हो चुकी थी। फहमी ने बताया था कि वो कल से पहले होश में नहीं आएगा। इसका मतलब है फ़िलहाल बाहर निकलने में खतरा ही खतरा है। मुझे मौलवी साहब में भी कोई हरकत नज़र नहीं आ रही थी। या तो वो बेहोश हो गए थे या खालिक हकीकी से जा मिले थे। लेकिन फहमी को मौलवी साहब की कोई परवाह नहीं थी। इसी दौरान फ़ोन की घंटी बजी और फहमी ने भाग कर फ़ोन उठाया। हेलो, हाँ फहमी बोल रही हूँ। गजब हो गया शाहरुख, वो कमीना निकाह के बाद यहाँ से भाग गया है। हाँ हाँ मैं बहुत परेशान हूँ। नहीं नहीं, डैडी को कुछ नहीं पता, मैंने उनको चाय में नींद की गोलियां डालकर सुला दिया है। ओके। वो फ़ोन बंद करके मुड़ी और एक तवील सांस लेती हुई सोफे पर गिर गई। उसने अपनी गर्दन सोफे की पुश्त से लगाकर खुद को ढीला छोड़ दिया था। उसके पैर मुझे बेड के नीचे से साफ, बिल्कुल साफ और करीब नजर आ रहे थे। मैं सब कुछ भुलाकर पूरी महवियत से उसके पैर देखने लगा। सफ़ेद सफ़ेद बेदाग पैर देखकर मेरा बड़ा जी चाहा कि कोई छोटी सी शरारत करूं, लेकिन फिर दिमाग ने समझाया कि इस छोटी सी शरारत का नतीजा बड़ी सी मुरम्मत की शक्ल में भी निकल सकता है, इसीलिए मैं बाज रहा। थोड़ी देर में शराफत हाँफता कांपता अंदर दाखिल हुआ। मैडम, कुछ पता नहीं चला, मुझे लगता है वो अपने घर भाग गया है। चौकीदार ने भी किसी को नहीं देखा, वो यकीनन दीवार फलांग कर गया है। फहमी जोर से उछली। ओह यस, उस मरदूद का अपने घर के अलावा और ठिकाना भी क्या है। चलो जल्दी से उसके घर चलते हैं। लेकिन मैडम, वो मौलवी साहब। शराफत ने कुछ कहना चाहा। गोली मारे मौलवी साहब को। मैं इतनी बड़ी मुसीबत में फंसी हुई हूँ और आपको मौलवी साहब की सूझ रही है। कुछ नहीं होता, होश आएगा तो खुद ही घर चले जाएंगे। मैडम एक बात कहूँ, आप बुरा ना मनाएं। शराफत ने गला साफ किया और दरवाजे की तरफ बढ़ती हुई फहमी यकदम रुक गई। जी फरमाइए। वो मैडम, मैं ये कहना चाहता था कि आप कमाले से ही शादी करके तलाक क्यों लेना चाहती हैं? ये खिदमत तो मैं भी, मेरा मतलब है कि। फहमी के होंठ फड़कने लगे। वकील साहब, मेरा ख्याल है आप अपने काम से काम रखें तो ज़्यादा बेहतर है। मुझे क्या करना है और क्या नहीं ये मैं अच्छी तरह से जानती हूँ। जी जी, बिल्कुल ठीक फरमाया आपने। शराफत ने फ़ौरन पैंतरा बदला। तो फिर आइए मेरे साथ। फहमी ने उसे इशारा किया और वो किसी सहरज़दा मामूल की तरह उसके पीछे पीछे लपका। मैं पहले खुश हुआ, फिर परेशान। खुश इसलिए कि अब मेरे लिए मैदान साफ था और परेशान इसलिए कि अब वो अम्मा अब्बा के पास जाएंगे और वहाँ पता नहीं क्या सूरत हाल पेश आ जाए। मैंने बेड के नीचे से निकलकर खिड़की की दर्ज में से देखा। उनकी गाड़ी गेट से बाहर निकल रही थी। मेरे हाथ पांव फूल गए। मैं तो आज तक कटी हुई पतंग लूटने को ही दुनिया का सबसे मुश्किल काम समझता रहा था। आज अंदाज़ा हुआ कि मुश्किल काम कुछ और भी होते हैं।
पहले मैंने सोचा कि यहीं छुपा रहता हूँ, फिर ख्याल आया कि अगर वो लोग वापस आ गए तो मैं चूहे दान में फंस जाऊंगा, लिहाजा बेहतर यही है कि फ़रार हुआ जाए। लेकिन कैसे? गेट पर तो चौकीदार था और दीवारें इतनी ऊंची थी कि अगर मैं उन पर चढ़ भी जाता तो दूसरी तरफ छलांग मारने की मुझ में हिम्मत ना थी। मैंने एक लम्हे के लिए कुछ सोचा, फिर तमाम एहतियातें बलाए ताक रखते हुए सीढ़ियों से नीचे उतरा और सीधा चौकीदार की तरफ बढ़ता चला गया। चौकीदार के पास बैठा नसवार चौकीदार गेट के पास बैठा नसवार से दिल बहला रहा था। मुझे आते देखकर उछल कर खड़ा हो गया। उसकी आंखों में शदीद हैरत और तज़ब्ज़ुब नजर आ रहा था। गालिबन वो ये सोच रहा था कि मुझे पकड़ ले या कुछ ना कहे या कुछ ना कहे। शायद फहमी और शराफत ने उसे मेरे बारे में कुछ ख़ास नहीं बताया था। मैंने उसकी इसी कैफियत का फ़ायदा उठाते हुए घबराए हुए लहजे में कहा, खान साहब, खान साहब, जल्दी से अंदर जाओ, जल्दी से, सेठ साहब बेहोश हो गए हैं। सेठ के बेहोश होने का सुनते ही चौकीदार के हाथ पांव फूल गए और नसवार वाली डब्बी उसके हाथ से नीचे गिर गई। ओ खोचा, क्या हुआ सेठ साहब को? वो हकलाया, पता नहीं क्या हुआ है, तुम फौरन उनके पास पहुंचो, मैं डॉक्टर को लेके आता हूँ, जल्दी जाओ। मैं चिल्लाया और खान दीवानावार अंदर की तरफ दौड़ा। गेट खुला हुआ था। मैंने मज़ीद वक्त ज़ाया किए बगैर दुड़की लगा दी।
रात आधी से ज़्यादा गुजर चुकी थी, लिहाजा हर तरफ खूब अंधेरा था। इस वक्त किसी वैगन का मिलना तो मुहाल था, लिहाजा मैं पैदल ही घर की तरफ दौड़ रहा था। मेन गेट पर पहुंचकर मैंने इधर उधर देखा कि शायद कोई बस या वैगन नज़र आ जाए, लेकिन हर तरफ खामोशी थी। आम हालात होते तो शायद मैं इतना अंधेरा और तन्हाई देखकर पलक झपकने में बेहोश हो जाता, लेकिन ये मामला कुछ और था। इसीलिए मैंने जी कड़ा करके तेज़ तेज़ चलना शुरू कर दिया। मुझे पता था चौकीदार ने सेठ को बेहोश देखकर शोर मचा दिया होगा और उस शोर को सुनकर मौलवी साहब यकीनन होश में आ चुके होंगे और जी भर के मुझे बद्दुआएं दे रहे होंगे। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि घर की तरफ जाऊं या किसी और तरफ निकल जाऊं। मैं जानता था कि जब शराफत और फहमी को घर पर मैं नहीं मिलूंगा तो फहमी हमेशा की तरह सबसे पहले पुलिस में रिपोर्ट करेगी और पुलिस लाज़िबन मेरे घर की निगरानी पर लग जाएगी। फिर भी ना जाने क्यों मेरे कदम अपने घर की तरफ ही उठ रहे थे। पता नहीं क्यों मुझे यकीन सा था कि अगर मैं घर पहुंच गया तो बच जाऊंगा। अचानक दूर सड़क पर से किसी वैगन की हेडलाइट्स करीब आती हुई दिखाई दी। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। उसी लम्हे मुझे याद आया कि मेरे पास तो वैगन का किराया भी नहीं। ये ख्याल आते ही मेरा दिल सर पीट लेने को चाहा।
मैंने मायूसियाना अंदाज में अपना रुख फुटपाथ की तरफ मोड़ लिया। मेरी हैरत की इंतहा न रही जब वैगन सड़क छोड़कर मेरी तरफ आने लगी। मैं रुक गया और ऐन उसी लम्हे मुझ पर इंकशाफ हुआ कि ये वैगन नहीं है बल्कि पुलिस का डाला है। खौफ से मेरे पाँव जम गए। गाड़ी मेरे करीब आकर रुकी और एक धमाके से उसके दरवाजे खुलकर बंद हुए। मेरा खून और हलक बयक वक्त खुश्क हो गया। गाड़ी की हेडलाइट्स सीधी मेरे चेहरे पर पड़ रही थी और लाइट्स की रोशनी में तीन चार पुलसिए मेरी तरफ बढ़ रहे थे। अब भागना फजूल था क्योंकि उनके हाथों में पकड़ी बंदूकें मेरी तरफ हो चुकी थी। इतने में गाड़ी का अगला दरवाज़ा खुला और जो शख्सियत बरामद हुई उसे देखकर मेरी रही सही जान भी निकल गई। ये वही थानेदार था जिसने मुझे छत से उल्टा लटकाने का हुक्म सादिर फरमाया था। मुझे देखकर उसकी आंखों में हैरानी उतर आई। उसने करीब आकर मेरा जायजा लिया। पूरी तसल्ली होने के बाद उसने खुलकर एक कहकहा लगाया और हाथ में पकड़ा डंडा मेरी बगल में चुभोया। ओए कुत्ते, तू रात को इधर क्या कर रहा है? मुझे तसल्ली हो गई कि फहमी ने अभी तक उसे कोई इत्तला नहीं दी। मैंने बहाना बनाया, वो मैं खाना हजम कर रहा था। थानेदार ने एक और गलीज कहकहा लगाया, अबे तेरा घर यहाँ से छह मील दूर है और तू यहाँ खाना हजम कर रहा है। सही सही बोल, क्या कर रहा था यहाँ, वरना गर्दन उतार दूंगा। मैं कांप गया। नहीं जी, ये जुल्म मत कीजिएगा, मैं बगैर गर्दन के घर गया तो अब्बा मुझे गोली मार देंगे। कोई बकवास बंद कर, जल्दी बता तो इधर क्या कर रहा था।
एक सिपाही ने इंकशाफ किया, सर जी मुझे तो लगता है ये किसी बंदे को मारने की प्लानिंग कर रहा था। मैं मज़ीद कांप गया। ये ये गलत है जी, मैंने तो आज तक खुलकर झूठ नहीं मारा, मैं बंदा कैसे मार सकता हूँ? इस बात का फैसला हम थाने जाकर करेंगे, थानेदार ने मुझों को ताव देते हुए कहा और सिपाहियों को इशारा किया। मैं बहुत गिड़गिड़ाया, खुदा के वास्ते दिए, लेकिन उसने मेरी एक ना सुनी और गाड़ी में डालकर मुझे थाने ले आया। मैं डर रहा था कि अगर फहमी ने उसे फ़ोन कर दिया तो वो पर्चा काटने में एक मिनट की भी ताखीर नहीं करेगा। ताहम अब की बार उसने एक मेहरबानी की कि मुझे मारा नहीं। हवालात कैदियों से भरी हुई थी। पता चला कि ये सब हुकूमत मुखालिफ जमात के कारकुन हैं और सड़क पर जुलूस में नारे लगाते हुए धर लिए गए हैं। उनके लीडर तो गाड़ियों में बैठकर घरों को रवाना हो गए थे और ये हवालात में बैठे उनकी माँ बहन एक कर रहे थे। मैंने खाने के दो तीन नवाले लिए और एक तरफ होकर बैठ गया। मुझे अपने आप पर शदीद गुस्सा आ रहा था कि मैं डरपोक से बुज़दिल कैसे बन गया हूँ। एक बात का तो मुझे पूरा यकीन था कि फहमी जब तक मुझसे तलाक नहीं ले लेती वो इस बात की तशहीर से मुकम्मल गुरेज करेगी कि वो मुझसे निकाह पढ़वा चुकी हैं। लेकिन उन तमाम बातों के बावजूद मुझे सबसे ज़्यादा ख़तरा शराफत की तरफ से था। वो निकाह का वो निकाह का चश्मदीद गवाह था और किसी भी मौके पर मुझे या फहमी को ब्लैकमेल कर सकता था।
तुम्हारा ताल्लुक कौन सी पार्टी से है जी? मेरे करीब बैठे हुए एक सियासी कैदी ने सवाल किया। मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। उसके सवाल करने का अंदाज बता बता रहा था कि वो मुल्क कौम की भलाई से ज़्यादा अपनी भलाई के लिए सियासी पार्टी का रुकन बना है। मैंने इत्मीनान से कहा, मेरा ताल्लुक टी पार्टी से है। अच्छा जी, ये कोई नई पार्टी आई है, किसने बनाई है और फ़ी जलूस कितना देती है? उसने बड़े इश्तियाक से पूछा। पार्टी तो ये बहुत पुरानी है, लेकिन पैसे नहीं देती, सिर्फ चाय पिलाती है। ओह, उसने होंठ सुकेड़े। भूखी नंगी पार्टियां ऐसे ही करती हैं। अच्छा ये बताओ, जेल जाने का क्या रेट है? क्या मतलब? मैंने दीदे फैलाए। ओह यार, मेरा मतलब है कि तुम्हारी पार्टी का वर्कर अगर जेल जाए तो उसे कितने पैसे मिलते हैं? दो तीन हजार तो मिलते ही होंगे ना? उसने खालिसतन कारोबारी अंदाज इख्तियार किया। मैंने आह भरी, नहीं मेरे भाई, हमारी पार्टी पैसे दे पैसे देने के बजाय उल्टा जेल जाने वाले वर्कर से पैसे लेती है। हैं? हैरत से उसकी आंखें खुली की खुली रह गई। अचानक सारे हवालाती उछल उछल कर नारे लगाने लगे। मैंने सुलाखों से बाहर झांका। उनके लीडर उनके लीडर लीडरान प्रेस फोटोग्राफरों के साथ हवालात की तरफ आ रहे थे, साथ में थानेदार भी था। लीडरों के चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट रक्स कर रही थी और उनके कलफ लगे बेदाग कपड़े और फिरौनियत से भरपूर चाल साबित कर रही थी कि यकीनन वो एक ना एक दिन इस मुल्क की बाग दौड़ ज़रूर संभालेंगे। कैदियों के नारों में मजीद शिद्दत आ गई। मेरे करीब बैठा कैदी भी उछल उछल कर नारे लगा रहा था। हर एक कोशिश हर एक की कोशिश थी कि वो आगे बढ़कर वफादारी के सबूत में अपना आप सुलाखों के पीछे दिखाए। मलिक साहब जिंदाबाद, हाजी साहब जिंदाबाद, टवाना साहब जिंदाबाद, शेर पंजाब जिंदाबाद, सिंध का चीता जिंदाबाद, लाहौर का सांप जिंदाबाद, कराची का भेड़िया जिंदाबाद। हवालात नारों से गूंज रही थी और लीडरों के चेहरे मजीद तमतमाते जा रहे थे। मैं हैरानी के आलम में हवालात की दीवार से टेक लगाए ये सारा मंजर देख रहा था। सुलाखों के सामने की जगह हवालातियों ने घेर रखी थी, इसीलिए मुझे नजर आना बंद हो गया कि सामने क्या मंजर पेश हो रहा है। ताहम कभी कभार कोई हवालाती जोश व जज्बे में जोरदार नारा लगाता तो उछलने के दौरान उसकी टांगों के खला में से मुझे किसी न किसी लीडर की अकड़ी हुई गर्दन नजर आ जाती। थोड़ी देर तक ये नारेबाजी जारी रही, फिर धीरे धीरे थमती चली गई और सब खामोश हो गए। ताहम उनकी गर्दनें अभी तक सुलाखों से जुड़ी हुई थी। इनको कब रिहा कर रहे हो थानेदार? एक आवाज आई। थानेदार ने कहकहा लगाकर कहा, हाजी साहब, आम सियासी वर्करों की कैद की मुद्दत इतनी ही होती है जितनी आप लोगों की अय्याशी। अब आप आ गए हैं तो इनको भी छोड़ देते हैं। आप ज़रा इशारा करें कि आपके वर्कर कौन कौन से हैं। गालिबन हाजी साहब ने इशारा कर दिया था, इसीलिए फ़ौरन हवालात का दरवाज़ा खुल गया और तीन चार वर्कर उर्फ हवालाती बाहर तशरीफ़ ले गए। उनके जाते ही दीगर हवालातियों ने खुदा का शुक्र अदा किया, क्योंकि अब कुछ सांस लेने की जगह पैदा हो गई थी। बाकी लीडरान ने भी अपने अपने बंदों की तरफ इशारा करना शुरू कर दिया और हवालात कौमी ख़जाने की तरह तेज़ी से खाली होती जा रही थी। मुझे शदीद ख्वाहिश हुई कि काश मैं भी कोई सियासी वर्कर होता, कम अज़ कम रिहाई तो नसीब हो जाती। इसी अस, इसी असना में टवाना साहब जिंदाबाद के नारे लगने लगे। मेरे साथ बैठे हुए कैदी ने भी टवाना साहब के हक में नारेबाजी शुरू कर दी और मुझे पता चल गया कि अब उसका लीडर सामने आ गया है। मुझे खामोश देखकर उसने आहिस्ता से पूछा, रिहाई चाहते हो? मैं सटपटा गया, अबे बोल, बाहर जाना है कि नहीं? उसने बाहर जाना है ऐसे कहा जैसे मुझे लंदन की ऑफर कर रहा हो। मैंने बेबसी से फौरन कहा, हाँ भाई, लेकिन लेकिन वेकिन को छोड़ और मेरे साथ टवाना साहब के हक में नारे लगाने शुरू कर दे। उसने मुझे कोहनी मारी, लेकिन अबे क्या बालों के साथ साथ अक्ल भी मुंडवा बैठा है? चल नारे शुरू कर दे, बाकी मैं संभाल लूंगा। लेकिन मैं फिर झिझका, लानत है भाई, तीसरी दफा फिर लेकिन कह दिया।